स्वागत है आपका हमारे चानल पर आज हम डिसकस करेंगे कि कैसे हम अपने एपे अकाउंट से 218 डॉलर को अपने लोकल अकाउंट में ट्रांसपर कर सकते हैं स्टेप बाइ स्टेप गाइडन्स के साथ आपको इस प्रोसेस के किसी भी स्टेप में दिक्कत नहीं होगी तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला स्टेप है एपे अकाउंट में लॉगिन करना अपना यूजर नेम और पास्वर्ट डाल कर अपना अकाउंट एकसेस करें आपको एपे के डैशबोर्ड पर ले जाएगा जहां आप अपना अकाउंट बैलन्स और रिसेंट ट्रांजेक्शन देख सकते हैं अब चलिए विड्रो प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं डैशबोर्ड पर आपको पे इन पे आउट एंड कनवर्ट को आप्शन दिखाई देगा तो पे आउट आप्शन पर क्लिक करना है पे आउट आप्शन पर क्लिक करने के बाद रिसेव इन फॉर्मेशन में हमें कुछ इन फॉर्मेशन यहाँ पर पूट करनी है जैसे रिसेव करंसी कंट्रियो आप रिजन इंडिया ठीक है और रिसेव मेथड में हमें लोकल पेमेंट रखना है रिसेव चैनल में आई हमें pay information यहाँ पर क्लिक करनी है और अब हम यहाँ पर payment amount पूट करेंगे तो हमारे case में यहाँ पर $218 डॉलर पड़े हुए है balance के तोर पर तो मैं चाहता हूँ यहाँ पर $218 डॉलर ट्रांसपर करना तो यहाँ पर हमें amount लिखनी है $218 यहाँ पर आप single limit ले सकते हो $20 से लेके $10,000 तक ठीक है $20 के उपर होना चाहिए यहाँ की limit है तो $218 के बन रहे है यहाँ पर $17,777 और यहाँ पर हमें rate मिला है $82.67 इंडियन रुपिस का और यहाँ पर जब हम amount transfer करते है तो यहाँ पर जो withdraw charges लेते है वो है $3 ओके तो अभी हमें यहाँ पर payment code put करना है और आपके पास एक Google verification code आया होगा उसको यहाँ पर हम put करेंगे then confirm पर click करना है confirm पर click करने के बाद हमारा order successful हो जाएंगा अब हम check order पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते है अभी हमारा order जो है यह pending में चला गया है तो यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा order complete होने के लिए ज्यादा time नहीं लगता है दो से 4 घंटे लग सकते है और यदि इसके उपर time लगता है तो आप थोड़ा wait करें एक दिन का आपका जो amount है वो transfer हो जाएगा ठीक है तो जैसे कि आप देख सकते है यहाँ पर pending में हमारा one order अभी पड़ा हुआ है और balance है 0.48 dollar ठीक है तो थोड़ा wait करते है उसके बाद में जैसे ही मेरे पास में यह amount transfer होके आ जाएगा तो मैं आपको यहाँ पर screenshot दे दूँगा देखिए यहाँ पर आप देख सकते हो 17,777 रुपिस का हमें यहाँ पर amount मिल चुका है तो दोस्तों य यह था step by step guide ई-pay से पैसे withdraw करने का मुझे उम्मिद है आपको यह video helpful लगा होगा अगर आपको video पसंद आई हो तो like करे, share करे और channel को subscribe करना ना भूले कोई question या suggestion हो तो नीचे comment में जरूर बताए मिलते है next video में तब तक के लिए take care and good bye